हेलो मेरे प्यारे बच्चों जैहिंद मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर आपकी नितिका मैम आज हम पड़ेंगे हिंदी व्याकरण हिंदी व्याकरण का पार्ट 18 जिसका नाम है कहानी लेखन मतलब कहानी लिखना है स्टोरी राइटिंग हिंदी व्याकरण की बुक उपन कीजिए पेज नंबर 74 उसमें पार्ट 18 कहानी लेखन आप लोगोंने अभी तक कहानी सुनी होगी ना कहानी पढ़ी भी लेकिन कभी कोई कहानी लिखी नहीं होगी तो आज हम देखते हैं अगर हमें कोई कहानी लिखना है तो हम कैसे हम सबको कहानी पढ़ना और सुनना बहुत पसंद है ना तो आज हम लिखकर भी देखते हैं कहानी सुनना हम सभी को अच्छा लगता है यह तो सही बात है कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता है कहानी कहने और सुनने में अंतर होता है कहानी सुनने और पढ़ने वालों के भावों से ही कहानी की रोचक्ता और मनुरंजनता का पता चलता है रोचक्ता मतलब इंट्रेस्ट और मनुरंजनता मतलब हमें कितना आनन्द आ रहा है कितना मज़ा आ रहा है कहानी सुनने में कहानी लिखते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए इसमें हम कहानी लेखने हैं, कहानी लिखना सीख रहे हैं, पढ़ना और सुनना तो आता है, तो हमें कहानी लिखते समय कौन सी बाते दियार रखनी चाहिए, कहानी का विशय रोचक होना चाहिए, विशय मतलब सब्जेक्ट, हम किस थीम पर किस सब्जेक्ट पर लिख रहे हैं किस topic पर लिख रहे हैं वो interesting होना चाहिए रोचक मतलब interesting interest आना चाहिए उसमें कहानी में हमेशा छोटे-छोटे बाक्यों का ही प्रियोग करना चाहिए मतलब जो sentence होते हैं वो छोटे-छोटे short में हो तभी तो अच्छे लगते हैं अगर हम एक sentence बहुत देर तक बोलते रहेंगे तो बोर हो जाएंगे ना सुनने में इसलिए कहानी का बाक्यों होते हैं छोटे-छोटे होने चाहिए फिर कहानी की भाषा सरल और इसपस्ट होने चाहिए बाषा सरल इस पस्ट मतलब जो लेंगवेज होती है लिखने की वो easy on इस पस्ट मतलब clear होनी चाहिए कहानी लिखने से पहले उसकी रूप रेखा बना लेनी चाहिए मतलब अगर हम कहानी लिखना स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले हमें उसको पूरा रूप रेखा इसकी बनानी होगी कि मतलब हमें क्या क्या कहानी में डालना है कहां से शुरू करनी है कहां एंड करनी है और कहानी में क्या क्या कौन कौन से कारेक्टर्स हैं तो अभी हम शुरू करते हैं आईए आप कहानी पढ़ें तो एक ये कहानी है प्यारी चिरिया की हम ये कहानी स्टार्ट करते हैं देखते हैं ये कहानी कैसे लिखी गई है चीची एक छोटी सी चिरिया थी वह बहुत दयालू थी परन्तु वह सुन्दर नहीं थी इस कारण जं कोई भी चिरिया उसके साथ नहीं खेलती थी, यह देखकर चीची को बहुत बुरा लगता था, एक दिन राजा ने अपने सैनिकों से कहा जाओ, राजकुमारी के लिए जंगल की सबसे सुंदर चिरिया पकड़ कर लाओ, सैनिकों ने सबसे सुंदर चिरिया पकड़ने के बताई, सबी चिरिया दाने चुगने नीचे आई, नीचे आते ही चिरिया जाल में फस गई, बहुत दुखी हुई, फिर उसी समय सैनिक वहां आ गए, उन्होंने सबसे सुंदर चिरिया को देखना शुरू किया, परन्तु सबी चिरिया बहुत सुंदर थी, यह समझ नहीं पा रहे थे कि इन में से सबसे सुंदर चिरिया कौन सी है, तभी उन में से किसी ने का हम सभी चिरियों को महल में ले चलते हैं, राजा सबसे सुंदर चिरिया को ले लेंगे, बाकी चिरिया हम रख लेंगे, तभी एक सैनिक ने चीची को देखा, वाय बोला, देखो यह चि दो गए इधर चीची चाडिया यू औरकर तुरंत चुहों को बुलालाई सब्सक्विरों ने अपने तेज नातों से तुरंत काड़ दिया थी चुहों चुह में अच्छी चुणियों को धन्यवाद दिया अब बेभी सभी चीची चुछों के साथ पर उसन difभानी इस दो नहीं किया, उसने सभी चडिया केता, नहीं नहीं है उसने सभी चडिया लोगों की हैल्प की छूओं को ळस्ट उछां कर लाई, रेट कटवाया, नेट कटवाया, रेट नेट कट़ा फिर सभी चडिया आजाद हो गई तो सभी ने चीजी चडिया को थेंक्यू बोला यह हमारी कहानी थी कहानी अपको अच्छी लगी ना अभी यह दूसरी कहानी है इसमें क्या था कहानी लिखी होई थी अभी दूसरी कहानी में क्या है पिक्चर देके हमको बताया गया है तो प दूसरे पिक्चर में वो पेड की नीचे बैठके आराम करने रहागा क्योंकि बहुत थग गया था उसने देखा सारे बंदर नीचे आ रहा है तो पिर तीसरे में क्या है सारे बंदर ने टोपिया उसमें पोटली मैसे निकाली उपने पने सर पर पहन लीओ जाकर पेड पर बै फेका तो सभी ने भी वहां से पेड से पत्ते और फूल तोड़कर फेक नहीं लगी फिर उसको एक क्या आइडिया आया उसने नेक्स्ट में क्या किया अपनी टोपी निकाली और ऐसे हवा में उच्छा ली और नीचे गिरा दी तो बंदरों तो ना कल्ची होते है ना बंद और क्या कर रहा है उसने देखा यह कैसे गोल अपनकी टोपी नीचे फेक रहा है तो बंद रोने में पनी बम मकाली नीचे पिक 捏क पोटली उठाई और वहां से चला गया है पिक्चर देख के ऐसे समझ में आरे है इना स्टोरी बने है अभी एक स्टोरी का क्या है कहानी की अनुसार घटनाओं को सही करम दीजी और उसके आगे एक दो तीन लिखिए अभी पिक्चर देख लिए कौन सी पिक्चर के बात क्या ह हो रहा है किसके बात अभी समय में सिक्वेंस बनाना है तो सबसे पहले एक टोपी वाला टोपी अवेच ने शहर जा रहा था फिर दूसरे नंबर में वह रास्ते मैं एक जंगल के पास से गुजर रहा था फिर थर्ड नंबर किसमें आएगा ये सेंटेंस में आएगा उस जंगल में बहुत सारे बंदर थे फोर्थ नंबर धूप में चलते चलते ठक कर पेड़ की नीचे बैट गया फिर फिप नंबर में क्या आएगा खाना खाया पानी पिया आराम करने के लिए लेट गया फिर उसे नीद आ गई फिर क्या हुआ था नीद खुली तो देखा टोपियों की गठरी खुली पड़ी थी और टोपिया गायब थी फिर वह एरान था कि जंगल में टोपिया कौन ले गया फिर नाइन नंबर आएगा इधर उधर देखा तो उसे बंदरों की आवाज सुनाई दी फिर टैन नंबर में कहां पर आएगा सभी बंदरों ने सिर पर टोपियां पहन रखी थी फिर नेक्स्ट है उसे हसी भी आई और कुरोध भी आया हसी इसलिए बंदर उसकी टोपिया ले जाका अपने सर पर पहन ली थी कुरोध इसलिए उसकी सारी टोपिया चलीगी बंदर ले गए फिर नंबर 12 में कौन सा आएगा टोपी वाला सोच ने लगा कि क्या करें उसने बंदरों पर पत्थर उठा कर फेके पहले तो सोचने लगा कि कैसे टोपिया तो पत्थर माडने लगा बंदरों को फेर 13 नंबर कहां पर आएगा बंदर पेड से फल तोड़कर नीचे फेकने लगे उसने पत्थर फेका तो बंदरों ने फल तो उन्होंने भी अपनी टोपियां नीचे फेकना शुरू कर दिया फिर नेक्स 16 नंबर अपनी सूज बूज से उसे अपनी सारी टोपियां बापस मिल गई तो यह हमारा पुरा स्टोरी पूरी कहानी कंपली ओ गई है और यहाँ पर हमने पिक्चर देखी कहानी समझ ली फिर उसके बाद इसको सिक्वेंस में लगा दिया अभी हम नेक्स पेज के क्या है अभी हास में भी Ek reduce space अब्चक्पी वाले खानी ना ऐसी इसमें एक यह घड़री क कहानी है इन चित्रों को ध्यान से देखिए, अब इन प्रिष्णों के आदार पर कहानी लिखिए, इसमें क्या है, पिक्चर दिखाएगी, पिक्चर में क्या गड़रिया है, अपनी भेडे चराने ले जा रहा है, पेल की नीचे बैठा है, एक दिन उसने क्या किया, गाउवालों को इन नीचे में क्या खाएगी, में नीचे माचार अउप घरएगी, ट्रीकर झो diffident, वचक्त रह इन उसे सारी बेडे अचारी ऐन लीचारी कोई भेडे एल इता, कि इन पर 40 कि आसा यह इं सच में कोई मारी बात पर यकीन नहीं करें यह कहानी इच्छी थी समझ में आया इसमें देखते हैं क्या करना है इसमें कुश्चन दिये गए हैं पहले चित्र में गडरिया क्या कर रहा है दूसरी चित्र में गाउं वाले गाउं के लोग गडरिय के पास क्यूं आए तीसरी च चित्र में गड़रिया क्यों हस रहा है फिर नेक्स्ट कुष्चन है पाँच्वी चित्र में गड़रिया क्यों शोर मचा रहा है छटे चित्र में गड़रिया क्यों पस्ता रहा है तो यह शे चित्र है उसमें देखना है कि ऐसा ऐसा क्यों हो रहा है तो हमको कहानी समझनी है औ दूसरे में क्या है दूसरे चित्र में गड़रिया जोर जोर से बचाओ बचाओ भेडिया आया कहते हुए चिला रहा है जिसे सुनकर गाउवाले उसके पास दोड़े चले आते हैं तीसरे चित्र में जब गाउवाले गड़रिया के पास पहुंचते हैं तो वहां उन्हें आये थे उसकी मदद करने फिर पांच में चित्र में गड़रिया बेडिये के आने पर शोर मचा रहा है पांच में चित्र में क्या सच में बेडिया आ जाता है और वो गड़रिया है जो वो शोर मचाने लगता है बेडिया उसकी बेड़ों पर हमला कर रहा है और गड़रिया घ तब कोई उसकी मदद के लिए नहीं आया तो यह हमारी कुश्चन के अंसर हो गए और कुरी स्टोरी भी बनेगी अब हम इसको कहानी के तरह कैसे लिखते हैं इसको हम पढ़ते हैं एक गडरिया था जंगल में अपनी बेडे चराने ले के लिए गया बेडे क्या होती है शीप इसे बूल उन मिलती है तो उनको जो चराने ले एत उनको रखते हैं उसको गडरिया बोलते हैं उसके मन में एक शुरारत सूजी वह जोर जोर से चिल लाने लगा भेडिया आ गया बचाओ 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 गाउवाले लाठी लेकर धोड़े आए उन्हें देखकर गडरिय वो अपना सब काम छोड़ कर आयते ना उसकी help करने के लिए लेकिन उसने तो मजा किया था एक दिन रोज की तरह गड़री अपनी भेड़ों को जंगल चराने के लिए गया कि तवी वहाँ पर भेड़िया आया और उसकी भेड़ों पर छप्टा गड़िया जोर-जोर से बचा और कहानी की तरीके से लिखा तो कहानी लेखन सब को समझ में आया कोई कहानी लिखना है तुम कैसे लिखेंगे तो हमने आपर नी थीन कहानिया पड़ी एक है मदद करना चाहिए और दूसरी वाली कौन सी ती ती टोपी वाले उबंदर की तो जह हो मुसीवत में हो परिशा काम लेना चाहिए और तीसरी में पिक्चर में कौनसी गड़री वाली काहनी है तो जिसमें क्या है कि हमें कभी भी जूट नहीं बोलना चाहिए और नहीं किसी से मजा करना चाहिए ति हमारी काहनी कंप्लीट हुई यह पार्ट भी एंकंप्लीट हुआ भी नेक्सट और कहानी को आपको नोट बुक में लिखना है यहाँ है . एक यह वाली कहानी और बंदर कहानी Embassy के लिखनियगे झाल